नमस्कार दोस्तों, मैं Deepak Shukla आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel A to Z banking information पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम जानकारी देंगे कि बैंक हमेशा आपके KCC की Limit का 10 से 15% पैसा क्यों रोक लेते हैं। अगर आपकी KCC की Limit 1 लाख रुपए है तो बैंक आपको 1 लाख रुपए क्यों नहीं निकालने देते, वो आपको 80, 85, 90 हज़ार रुपए ही क्यों निकालने देते हैं, 10, 15, 20 हज़ार रुपये आपके KCC खाते में ही क्यों रोक लेते हैं। बहुत सारे किसानों के मन में डाउट रहता है, बहुत सारे किसानों के मन में सवाल बना रहता है कि बैंक जब हमारी KCC की Limit 1 लाख रुपए है तो बैंक हमें 1 लाख रुपए क्यों नहीं निकालने दे रहा है। ये 15 से 20 हज़ार रुपये या फिर 10 हज़ार रुपये हमारे KCC खाते में बिना किसी वजह के ही पड़े रहेंगे, आखिर इसका क्या मतलब है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको इसकी पूरी जानकारी देने वाले हैं कि बैंक आपका 10 से 15% पैसा KCC खाते में ही क्यों रोक लेते हैं, आपको क्यों पूरा पैसा नहीं निकालने देते हैं, इसके क्या बेनिफिट होते हैं, क्या फ़ायदे होते हैं, इससे आपको कौन-कौन से लाभ होते हैं। अगर आप अपने KCC खाते में 10 से 15% पैसा रोक देते हैं तो क्या-क्या आपको उससे फ़ायदे मिलते हैं। साथ ही बहुत लोगों के पास आज के समय में KCC का एटीएम कार्ड बैंकों ने इशू कर दिया है, तो जिन लोगों के पास KCC का एटीएम कार्ड है वो लोग एटीएम मशीन से ही पैसे विड्रॉल कर लेते हैं अपने KCC खाते से, तो वहाँ पर तो उनकी जितनी Limit है उतनी Limit भर का पैसा पूरा विड्रॉल कर सकते हैं। लेकिन उन लोगों के लिए भी वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उनको पूरा देखना चाहिए ताकि वो लोग भी 10 से 15% पैसा अपने KCC खाते में रोक दें, जिससे आपको काफ़ी ज़्यादा फायदे होते हैं। तो मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि पैसा रोकने के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं और बैंक आपका पैसा आखिर क्यों रोकते हैं, किस वजह से आपको पूरा पैसा नहीं देते हैं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ें, आप लोगों को इसकी पूरी जानकारी दें उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। साथ ही चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरह के वीडियो हम आपको इस चैनल पर देते रहते हैं। दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले ये जान लेते हैं कि आपकी KCC की Limit का 10 से 15% अमाउंट बैंक आखिर क्यों रोक लेते हैं, आपकी Limit भर का पूरा पैसा बैंक आपको क्यों विड्रॉल नहीं करने देते, इसके पीछे क्या कारण होता है। तो दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं इसके पीछे का जो एक मुख्य कारण है वो ये है कि किसान का खाता ओवरड्यू ना होने पाए। बस दोस्तों इसी वजह से वो आपका 10 से 15% अमाउंट रोक लेते हैं ताकि यहाँ पर किसान का नुकसान ना हो, किसान का खाता ओवरड्यू ना हो। अब मैं आपको एक उदाहरण देकर के समझाता हूं ताकि आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाए कि ओवरड्यू का क्या मतलब होता है। तो दोस्तों मान के चलिए आपका एक KCC Loan है जिसकी Limit 1 लाख रुपए है। अब आपका जैसे ही KCC बना तो आप चाहते हैं कि मेरी Limit 1 लाख रुपए है तो मुझे पूरा 1 लाख रुपए ज़रूरत है, मैं निकाल लूँ। बैंक आपसे बोलता है आप इससे 85,000 रुपये ही निकाल सकते हैं, 15,000 रुपये आपका इसी खाते में क्रेडिट बैलेंस के रूप में पड़ा रहेगा।
तो आपके मन में डाउट आ जाता है कि पैसा आखिर पड़ा क्यों रहेगा। सवाल कभी-कभी लोग पूछ भी लेते हैं और कभी-कभी नहीं भी पूछ पाते हैं बैंक से, और ये सोचते हैं कि आखिर हमारा पैसा पंद्रह हज़ार रुपये है, हमारी लिमिट तो एक लाख रुपए की है, तो फिर बैंक हमें पचासी ही क्यों दे रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर हम आपको बताना चाहते हैं, पचासी हज़ार रुपये तो आपने विड्रॉल कर लिया, उसके बाद छः महीने में KCC का पहला ब्याज लगेगा तो वो भी पैसा उसी खाते में आपके डेबिट बैलेंस में ही जुड़ता जाएगा। जो आप मान लीजिए आपने पचासी निकाला, तीन हज़ार ब्याज लगा पहला, तो ये अट्ठासी हो गया। फिर आपका दूसरा ब्याज लगा तो मान लीजिए तीन चार हज़ार रुपये फिर लग गया, तो फिर आपका नब्बे हज़ार रुपये क्रॉस कर गया। उसके बाद आपके खाते से फसल बीमा का चार्ज कटेगा, वो भी उसी में जुड़ेगा। इंस्पेक्शन चार्जेस लगेंगे आपके खाते में, वो भी जुड़ेंगे। सिविल चार्जेस आपके खाते में लगेंगे, वो भी जुड़ेंगे। एनुअल चार्जेस आपके खाते में लगेंगे, वो भी उसी में जुड़ेंगे। इसके अलावा अगर जो भी ऋणी है, जो किसान है, अगर बैंक ने उसका भी कोई बीमा किया है, लाइफ इंश्योरेंस या फिर हेल्थ इंश्योरेंस, तो उसका प्रीमियम भी कटेगा। तो कुल मिलाकर के बैंक इस वजह से इस खाते से पूरा पैसा नहीं निकालने देता कि जब ये सभी अमाउंट जोड़ करके इसी KCC खाते से डेबिट किए जाएंगे तो ये एक लाख रुपए के ऊपर ना जाए, क्योंकि किसान की लिमिट तो एक लाख रुपए की है और पचासी हज़ार मैंने उसको दे दिया है। अब बाकी सारे चार्जेस और इंटरेस्ट और P M F B Y charges लगने हैं, तो ऐसा ना हो कि उसका अमाउंट एक लाख रुपए को क्रॉस कर जाए। अगर आपका अमाउंट एक लाख रुपए को क्रॉस कर जाएगा और आपकी लिमिट तो एक लाख रुपए ही है, तो आपका खाता ओवरड्यू हो जाएगा। यानी जो लिमिट आपकी एक लाख है उसके ऊपर जो भी बैलेंस चला जाएगा, चाहे वो एक रुपये ही क्यों ना हो, अगर एक लाख के रुपए के ऊपर आपका बैलेंस चला जाएगा तो आपके खाते की जो ब्याज दर है वो भी बढ़ जाएंगी और आपको सब्सिडी का लाभ भी नहीं मिलेगा। जो तीन परसेंट सब्सिडी आपको मिलती है वो भी नहीं मिलेगी और आपके खाते की जो ब्याज दरें हैं वो जस्ट डबल हो जाएंगी। तो इस वजह से अब मान के चलिए कि कोई दूसरा किसान है जिसकी भी लिमिट एक लाख रुपए है और उसने बैंक से जिद करके या फिर उसके पास KCC का एटीएम है। अब यहाँ पर आप मान के चलिए कि आप बैंक विड्रॉल करने नहीं जा रहे हैं, आपने KCC बनवाया, बैंक ने आपको एटीएम इशू करके दे दिया, आपकी लिमिट एक लाख रुपए है, आप एटीएम मशीन पर जा करके एक लाख रुपए पूरे विड्रॉल कर लेते हैं अपने KCC खाते का। तो जैसे ही आपके KCC खाते में सौ रुपये का भी चार्ज लगेगा तो आपके खाते का बैलेंस होगा एक लाख सौ रुपये। जैसे ही आपके खाते का बैलेंस एक लाख सौ रुपये होगा तो आपके खाते की जो सामान्य ब्याज दर KCC के सात परसेंट वार्षिक है वो बढ़ करके तेरह परसेंट हो जाएंगी और फिर आपको तीन परसेंट की सब्सिडी भी नहीं मिलेगी। अगर आप एक वर्ष के अंदर भी पूरा जमा कर देते हैं उसके बाद भी आपको तीन परसेंट की सब्सिडी का लाभ नहीं मिलेगा, क्योंकि आपका खाता पूरे एक वर्ष तक ओवरड्यू रहा है। आपके खाते की ब्याज दरें डबल हो जाएंगी। जहां सात परसेंट सामान्य ब्याज दर होती है वहीं आपके ऊपर तेरह परसेंट चार्ज किया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों आपको जो तीन परसेंट की सब्सिडी मिलती है वो भी नहीं मिलेगी। तो इसी वजह से बैंक आपकी जो लिमिट होती है KCC की उसका 10 से 15 परसेंट पैसा रोक लेते हैं इन सब चार्जेस के लिए, इंटरेस्ट के लिए, ताकि किसान का नुकसान न होने पाए। इसमें आपका ही बेनिफिट है। अगर आपके पास KCC का एटीएम कार्ड है तो आप हमेशा इस चीज़ का ध्यान रखें कि आपको कम से कम दस परसेंट पैसा अपने KCC खाते में ही क्रेडिट बैलेंस के रूप में रखना है। अगर आपकी KCC की लिमिट तीन लाख रुपए है तो आप कम से कम तीस हज़ार रुपये क्रेडिट में उसका बैलेंस रखें।
ताकि ब्याज लगे जब उस खाते में तो डेबिट बैलेंस जो आपकी लिमिट है उसे क्रॉस ना करे। यानी आपकी जो बकाया राशि है आपकी लिमिट से ज़्यादा कभी भी नहीं होनी चाहिए। अगर आपकी बकाया राशि आपकी लिमिट से ऊपर जा रही है, इसका मतलब ये है कि आपकी जो सामान्य ब्याज दरें हैं उसकी डबल हो जाएंगी। जो भी एनपीए पर आपके ऊपर रेट ऑफ इंटरेस्ट लगता है वही ब्याज दरें आपके ऊपर अप्लाई हो जाएंगी आपके इस kcc खाते पर। इसके अलावा आपको जो सब्सिडी मिलती है तीन परसेंट की, उसका भी लाभ नहीं मिलेगा, भले ही आप टाइम पर रिपेमेंट कर दें। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, चाहे आपके पास एटीएम हो या फिर आप बैंक जाते हो विड्रॉल करने। इसी वजह से बैंक आपको 10 से 15 परसेंट पैसा रोक करके ही विड्रॉल करते हैं। तो आप अगर बैंक ना भी रोके तो आप रोक दीजिए अपनी तरफ से, या फिर अगर बैंक पूरा पैसा आपसे बोलता है कि आप पूरा एक लाख विड्रॉल कर लीजिए, आपकी लिमिट एक लाख है, आप पूरा एक लाख विड्रॉल कर लीजिए, तो अगर वो ऐसा करने को कहते हैं तो आप उनसे बोल दीजिए कि नहीं, हम दस परसेंट पैसा अपने kcc खाते में ही रखना चाहते हैं। और अगर वो पूरा विड्रॉल कर भी देते हैं तो आप अगले दिन जा करके अपने उस kcc खाते में डिपॉजिट स्लिप भर के आप कम से कम दस परसेंट पैसा उसमें दोबारा से जमा कर दीजिए, ताकि आपका खाता कभी भी आपकी जो सैंक्शन लिमिट है और आपका जो बकाया बैलेंस हो उसको क्रॉस ना करे। क्योंकि कभी-कभी हो जाता है कि किसान एक साल डेढ़ साल तक अपने खाते में ब्याज भी जमा नहीं कर पाता है। कभी-कभी आर्थिक स्थितियां बिगड़ जाती हैं, वो पहला ब्याज छः महीने में लगा तब भी जमा नहीं कर पाया, दूसरा ब्याज एक साल पर लगा तब भी जमा नहीं कर पाया, और उसके बाद तीसरा ब्याज लग गया डेढ़ साल में, तब भी वो जमा ना कर पाए। तो कुल मिलाकर के अगर आपके ऊपर कभी ऐसी भी स्थिति आ जाए तब भी आपका खाता ओवरड्यू ना हो, जिससे आपका जो ऊपर जो ब्याज दरें हैं वो सामान्य रहें, ब्याज दरें डबल ना हो। दोस्तों आशा करते हैं आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा कि बैंक आखिर आपको kcc लिमिट की पूरे पैसा आपको क्यों नहीं निकालने देते, वो 10 से 15 परसेंट पैसा क्यों रोक लेते हैं। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अगले इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।